हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और Shiv Coaching Classes की तरफ से स्टूडेंट आपको मैंने कहा था कि टेस्ट पेपर अवेलेबल कराऊंगा। ये मॉडल पेपर स्टूडेंट चैप्टर वन से थ्री तक क्लास ट्वेल्थ Physics का है और आपको सत्तर अंक के स्टूडेंट आपको यहाँ पर टोटल अठारह क्वेश्चन दिए जाएंगे। अब स्टूडेंट इन क्वेश्चनों को आप कहेंगे कि क्या वाकई में तैयारी करना है? जी हाँ स्टूडेंट, मैं आपको गारंटेड कहता हूँ कि यदि आप जो भी क्वेश्चन आंसर वाले प्रश्न हैं उनको यदि आप तैयार कर लेते हैं तो इससे बाहर क्वेश्चन नहीं आएगा। लगभग मिनिमम जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर ऐड किए गए हैं, तो आप लोगों का ये होमवर्क है। जो बच्चा टेस्ट पेपर दे लेगा उसको पीडीएफ फॉर्म बना करके डिस्क्रिप्शन पे लिंक दूंगा टेलीग्राम चैनल का और एक व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दूंगा, वहां पर आपको पीडीएफ फॉर्म में अपना जो है पीडीएफ भेजना है। यदि स्टूडेंट यदि आप पीडीएफ के फॉर्म में नहीं भेज पाएंगे फिर आपका चेक नहीं होगा। ओके, तो मैं या कि एक व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दूंगा स्टूडेंट, या कि व्हाट्सएप नंबर दूंगा, उस नंबर पे आपको पेड, अ, मतलब सेंड करना है। मेरे पर्सनल नंबर में नहीं सेंड करना, अन्यथा कॉपी चेक नहीं होगी। और इसकी कॉपी मैं चेक कर, करके दूंगा। ये हाँ, एक चीज़ और स्टूडेंट, आपको दो दिन के अंदर भेज देना है, है ना, दो दिन के अंदर भेजना है। अब ये नहीं कि आप लोग एक से तीन तक पूरे क्वेश्चन मिलान कर लो और अपने बुक से या मान लीजिए कॉपी से आप उसका आंसर लिख लो, इसके बाद भेजो, ऐसा नहीं करना है। आपको विधिवत स्टूडेंट है ना बेहतरीन ढंग से अपने आप में, अ, जो भी आपसे बनेगा उन चीज़ों को करना है, इसके बाद भेजना है। इसके बाद मैं आपके आंसर का बिल्कुल समझाऊंगा कहाँ कैसे क्या लिखना था, क्या गलतियाँ की हैं आपने, और उसका एक फिर अलग वीडियो, थोड़ा टाइम लग जाएगा चेक करने में, लेकिन आपके लिए मैं स्टूडेंट इतना करूँगा। तो आप लोग टेलीग्राम में एक ग्रुप का लिंक रहेगा, वहाँ पर आप ज्वाइन कर लेना और वो ग्रुप केवल टेस्ट के लिए बनाया जाएगा, बाद में उसको डिलीट भी कर दिया जाएगा क्योंकि स्टूडेंट वहाँ पर चैटिंग ज़्यादा करते रहते हैं। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं आज के क्वेश्चन, फटाफट देखते हैं। सबसे पहले सही विकल्प चुनकर लिखना स्टूडेंट, वायु का परावैद्युतांक कितना होगा। चार ऑप्शन है यहाँ पर आप देख सकते हैं। सारे क्वेश्चनों को आपको बिल्कुल नोट डाउन कर लेना स्टूडेंट। इसका पीडीएफ जो है वो ग्रुप में भेज दूंगा टेलीग्राम चैनल में, तो आप लोग वहां से भी देख सकते हैं। ओके, अगला क्वेश्चन है, एक कूलाम आवेश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी है। चलिए मॉडल पेपर है, सभी प्रश्नों को तैयार करना है। ओके, चलिए आगे देखते हैं स्टूडेंट। एक गोली चालक की धारिता कितनी है, चार ऑप्शन है यहाँ पे आप देख सकते हैं, चार ऑप्शन में राइट आंसर आपको बताना है। यदि आपका कोई भी प्रश्न गलत हो रहा है या कि गलत क्वेश्चन लिखा गया है स्टूडेंट, यदि आप उसको नहीं समझ पा रहे हैं तो उस पर बोनस अंक दिया जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर है, एक तार का विशिष्ट प्रतिरोध निर्भर करता है किस किस पर निर्भर करता है, ये चीज आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, पहला का पांचवा क्वेश्चन है, निर्वात की विद्युतशीलता एप्सिलॉन का मान कितना होता है। चार ऑप्शन है यहाँ पर, ध्यान दीजिएगा, चार ऑप्शन में से राइट आंसर कौन सा है।
फिर चलिए हम क्वेश्चन यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेने के लिए टाइम दे देंगे आपको, फटाफट स्क्रीनशॉट लेते चलिए। पहला क्वेश्चन है, मीटर सेतु किस सिद्धांत पर कार्य करता है? धारिता का विमी सूत्र लिखना है, पृथ्वी का विभव कितना है, एक आदर्श द्विध्रुव का आकार कितना होता है, आकार और द्विध्रुव क्षेत्र की तीव्रता ऐसा ही मात्रक कितना होता है। ओके, यहाँ पे पाँच क्वेश्चन हो गए। आगे देखते हैं, सही जोड़ी मिलान करना स्टूडेंट कि दो आवेशों के बीच लगने वाला बल, द्विध्रुव आघूर्ण का मात्रक, चालक की धारिता, प्रतिरोध का मात्रक, आंतरिक प्रतिरोध, ये स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ठीक है, सही मिलान करना स्टूडेंट कि सही मिलान कौन सा किसका राइट आंसर होगा। आगे चलते हैं, एक शब्द में उत्तर। पहला क्वेश्चन है आपका कि संधारित्रों का श्रेणी क्रम कब जोड़ा जाता है, आवेश का क्वांटीकरण क्या है, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण की दिशा क्या होती है, धारिता का एसआई मात्रक। चार क्वेश्चन है यहाँ पर आप देखिए, पांचवा भी क्वेश्चन है, पाँच अंक का है। किरचॉफ का प्रथम नियम किस सिद्धांत पर आधारित है। अगला question, question number five student, विद्युत फ्लक्स क्या एसआई मात्रक, वैद्युत द्विध्रुव क्या है समझाइए, दो नंबर क्वेश्चन। फिर आवेश का क्वांटीकरण क्या है, आवेश संरक्षण के सिद्धांत को समझाइए। ये आपके हैं क्वेश्चन, दो दो अंक के क्वेश्चन है। विद्युत विभव से आप क्या समझते हैं, कौन सी राशि है, इसकी राशि बताना है, अदिश या सदिश कैसी क्या है। ठीक है, समविभव पृष्ठ से आप क्या समझते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, फैराडे की परिभाषित कीजिए। फैराडे को एक फैराडे बराबर कितना होता है, ये क्वेश्चन है, एक फैराडे को परिभाषित करना आपको। और किसी चालक का पृष्ठ सदैव समविभव पृष्ठ होता है क्यों, इसका रीजन बताना है आपको। ओके, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं स्टूडेंट। चलिए आगे देखते हैं, किसी चालक की धारिता को परिभाषित करना, दो अंक, दो अंक का क्वेश्चन है। ओम का नियम लिखना है और ओम के नियम की शर्तें भी यहाँ पर लिख ली, ओम का नियम और ओम के नियम की शर्तें। ओके, चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन स्टूडेंट, समांतर क्रम में जुड़े तीन संधारित्रों की तुल्य धारिता के लिए व्यंजक ज्ञात कीजिए। श्रेणी क्रम में जुड़े तीन संधारित्रों की तुल्य धारिता का व्यंजक। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन है, संधारित्र किसे कहते हैं, इसका सिद्धांत और माध्यमिक समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता का व्यंजक ज्ञात कीजिए। मतलब समांतर प्लेट संधारित्र है, इसके लिए व्यंजक ज्ञात करना। ओके, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है स्टूडेंट आपके लिए, अच्छी स्थिति के लिए विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करना है और द्विध्रुव के कारण निरक्षीय स्थिति के लिए व्यंजक, मतलब एक अथवा है, अथवा में से एक ही करना। ओके, आप लोगों को डाउट होगा सर पूरे क्वेश्चन करना नहीं, अथवा नहीं करना आपको। कूलाम के नियम क्या है, किन्हीं दो बिंदु आवेशों के बीच कूलाम के नियम की व्युत्पत्ति कीजिए। गास प्रमेय की सहायता से कूलाम के नियम की व्याख्या करना है, कूलाम के नियम की व्याख्या करना है। गास के प्रमेय को लिखिए और सिद्ध कीजिए। अगला क्वेश्चन है आपका स्टूडेंट, गास के प्रमेय को लिखना और सिद्ध करना, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जिसे आपको तैयार कर लेना यदि आपसे नहीं बन रहा है तो। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, निम्नलिखित बिंदु पर टिप्पणी देना, वैद्युत द्विध्रुव, एकांक आवेश, विद्युत फ्लक्स, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, या इसके अथवा में टिप्पणी देना है विद्युत शक्ति, ओम का नियम, विद्युत विभव और विभवांतर। वान डी ग्राफ जनित्र के लिए रचना एवं कार्यविधि समझाइए। किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता एवं विभव को समझाइए तथा इसमें संबंध स्थापित कीजिए।
अगला क्वेश्चन है आपके लिए स्टूडेंट की सिद्ध कीजिए कि वैद्युत विभव के लिए अनुप्रस्थ स्थिति पर किसी बिंदु पर विभव का मान शून्य होता है, या कि आपका इसका अथवा है एक वैद्युत द्विध्रुव के कारण अच्छी स्थिति में किसी बिंदु पर विभव के लिए व्यंजक ज्ञात कीजिए। अगला क्वेश्चन है स्टूडेंट की विद्युत वाहक बल एवं विभवांतर में अंतर बताइए और एक समान विद्युत क्षेत्र में रखे वैद्युत द्विध्रुव पर लगने वाले बल और बल आघूर्ण का व्यंजक ज्ञात कीजिए। ये हो गए टोटल 18 क्वेश्चन। और आप लोगों के लिए स्टूडेंट ये टेस्ट स्वरूप है। आप लोग यदि टेलीग्राम चैनल के लिंक पर आप यदि आप उसको भेज रहे हैं तो आपका डेफिनेट आंसर की भी आएगा और आपको एक वीडियो में आपके कॉपी को चेक करके आपको प्रोवाइड कराऊंगा। उम्मीद करता हूं आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक जरूर करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।